Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। मैं एक वचन पढ़ता हूँ जो जाना पहचाना हो सकता है। योहान उसका पाँच अध्याय। इन बातों के पीछे यहूदियों का एक पर्व हुआ और Yeshu यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इब्रानी भाषा में बेतसदा कहलाता है और उसके पाँच ओसारे हैं। इनमें बहुत से बीमार, अंधे, लंगड़े, सूखे अंग वाले पानी की हिलने की आशा में पड़े रहते थे, क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्गदूत कुंड में उतरकर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वो चंगा हो जाता था, चाहे उसकी कोई बीमारी क्यों न हो। वहाँ एक मनुष्य था जो अड़तीस वर्ष से बीमारी में पड़ा था। Yeshu ने उससे पड़ा हुआ देखकर और जानकर कि वह बहुत दिनों से इस दशा में पड़ा है, उससे पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है? उस बीमार ने उसको उत्तर दिया कि हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। Yeshu ने उससे कहा, उठ, अपनी खाट उठाकर चल फिर। वह मनुष्य तुरंत चंगा हो गया और अपनी खाट उठाकर चलने फिरने लगा। <clears throat> तो एक कुंड था और पानी का कुंड था, उसके चारों ओर पाँच ओसारे थे जहाँ पर लोग बैठे या लेटे रहते थे। ये लोग सारे बीमार थे, कुछ अंधे थे, कुछ लंगड़े थे, कुछ के अंग सूख गए थे और ये इंतजार करते रहते थे कभी ना कभी पानी हिलता है। और जब पानी हिलता है विशेष रीति से, तो जो भी व्यक्ति पहले पानी में उतर जाता था उसकी चाहे जो कोई बीमारी क्यों ना हो, वो व्यक्ति चंगा हो जाता था। तो ये परमेश्वर का एक आश्चर्यकर्म इस स्थान पर होता था और ये माना जाता था कि कोई स्वर्गदूत आकर पानी को हिलाता था और ये कभी भी होता था, कोई नियुक्त समय नहीं था। तो लोग इसी आशा में पड़े रहते थे। उन दिनों ऐसे हॉस्पिटल्स नहीं थे, ऐसी सर्जरीज नहीं थी, ऐसी मेडिकल एडवांसमेंट नहीं था।
कि लोगों को फिजियोथेरेपी दिला के या कुछ और आर्टिफिशियल हाथ या पैर लोगों को लगाकर ठीक कर सके, है ना। आज भी गरीब लोग हैं जो सब फैसिलिटी है, लेकिन वो उसको प्राप्त कर नहीं पाते। तो उस समय और मुश्किल थी। तो इस तरह से पड़े रहते थे। लेकिन एक आदमी के बारे में बताया जाता है कि वो 38 वर्ष से बीमार था। हमें नहीं पता वो उस जगह कितने वर्ष से था, लेकिन वो 38 वर्ष से बीमार था। ना चल सकता था, ना अपने आप हिल सकता था। घर वाले भी छोड़ के चले गए थे। कुछ समाज सेवक ही इसकी मदद करते थे। और हमें नहीं मालूम क्यों, लेकिन प्रभु Yishu सीधा इसके पास जाता है और इससे पूछता है, सीधा सवाल, क्या तू चंगा होना चाहता है? इंग्लिश में है, क्या तू ठीक होना चाहता है? और वो अपना दुखड़ा गाने लगा, मैं कैसे ठीक हो सकता हूं, कोई मेरी मदद नहीं करता, मैं पानी में उतर नहीं पाता, मेरे पहले कोई और उतर जाता है और मेरा नंबर नहीं लगता। और प्रभु Yishu उसको आज्ञा देता है, उठ, अपना गद्दा उठा और चला जा। है ना, एक गद्दी टाइप की चीज पे वो लेटा हुआ था। प्रभु कहता है, उठ, अपना गद्दा उठा और चला जा। और जो 38 वर्ष से चला नहीं था, उठा नहीं था, वो तुरंत उठ गया और अपने सामान लेकर घर चला गया। और ये वास्तव में प्रभु Yishu का एक अद्भुत आश्चर्यक्रम है। उसकी सामर्थ्य को, उसके परमेश्वर होने के प्रमाण को हमारे सामने रखता है। इसी व्यक्ति को प्रभु Yishu बाद में मिलता है और उसको कहता है, देख तू चंगा हो गया है, अब आगे को पाप ना करना, कहीं इससे भारी विपत्ति तुझ पर ना आ जाए। वहां पर जो लोग थे, जैसे हमने पढ़ा, अंधे थे, लंगड़े थे और सूखे अंग वाले थे। ये मनुष्य जाति की स्थिति को भी हमें दिखाता है। मनुष्य स्वभाव से या प्रकृति से अंधा है। क्यों? आत्मिक रीति से, प्राकृतिक रूप से जैसे वो जन्मा है तब से वो अंधा है, क्योंकि ना अपने आप को देख पाता है और ना परमेश्वर को देख पाता है। मनुष्य अपने पाप के स्वभाव को, अपने कुरूप अंदरूनी चेहरे को खुद देख नहीं पाता। वो औरों को ही कोसता रहता है।
औरों में ही गलतियाँ ढूंढता रहता है, लेकिन अपने गिरेबान में कभी झांक कर नहीं देखता। ये आम मनुष्य का स्वभाव है। तो अंधा है ना, वो परमेश्वर को देख पाता है, क्योंकि Bible कहती है, प्रभु Yishu ने कहा, धन्य है वो जो मन के या हृदय के पवित्र है, क्योंकि वो परमेश्वर को देखेंगे। आप खुद अपने मन में झांक कर देख सकते हैं क्या पवित्रता है या क्या कुछ कूड़ा करकट भरा हुआ है मन में, तो परमेश्वर को देख नहीं पाएँगे। कुछ लंगड़े थे जो पवित्र मार्ग में कभी नहीं चल पाते। कुछ सूखे अंग वाले थे, वो किसी काम के नहीं थे, कुछ कर नहीं सकते थे। इंग्लिश में वर्ड है यूसलेस हो गए थे वो। वो भी आशा रखे हुए थे कुछ हमारा भी उद्धार हो जाए, हमारी भी मदद हो जाए, हम ठीक हो जाए। कितना जरूरी है कि हमारा जीवन उपयोगी हो, है ना। इलॉन मस्क सब जानते हैं, टेस्ला का मालिक, है ना। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो कोई आ, आ, आत्मिक रीति से कोई बहुत अच्छा आदमी है, उसके बारे में नहीं कह सकता मैं। लेकिन उसने एक चीज कही, किसी ने पूछा आप क्या सलाह देते हो, उसने कहा कि जवानों को मैं ये सलाह देता हूं कि उनका जीवन उपयोगी हो औरों के लिए, है ना। तो ये लोग जो सूखे अंग वाले थे, अगर चाहते भी तब भी कैसे उपयोगी होते। दूसरी मुश्किल ये थी उस जगह कि एक व्यक्ति को ही बेनिफिट मिलता था जो उतरता था, बाकी बेचारे रह जाते थे। और उस व्यक्ति की काबिलियत पे और ताकत पे डिपेंड करता था किस समय पानी हिले और किस समय कौन जल्दी से, मानो जैसे दौड़ लगी हुई हो, है ना, इन्हीं सारे लंगड़े लूले अंधे इनके बीच में। और यहां पर अड़तीस वर्ष से एक आदमी था जो खुद हिल ही नहीं सकता था, पैरालाइज था, कोई मदद नहीं थी, बहुत निराश था। शायद अपने दिल की गहराई से उसने पुकारा कि परमेश्वर तू जो कुछ, जो कोई क्यों ना हो, मेरी मदद कर दे, और नहीं कर सकता तो मुझे मार दे, क्योंकि ना मैं जी रहा हूं ना मैं मर रहा हूं। और Prabhu Yishu सीधा इसके पास जाता है। आज दुनिया में बहुत बड़ी भीड़ है, धर्मों में लगी हुई है, लेकिन वो भीड़ Prabhu Yishu को नहीं पहचानती। लेकिन Prabhu Yishu अनुग्रहकारी है, उसके सच्चे खोजियों के पास अपने आप चला जाता है। उसका अनुग्रह अपने आप उनके जीवनों को स्पर्श कर देता है। इस आदमी ने तो नहीं पहचाना, लेकिन Prabhu Yishu ने उसके पास जाकर उससे कहा, क्या तू ठीक होना चाहता है?
ना, परमेश्वर उसके मुँह से सुनना चाहता था। ऑफ कोर्स वो ठीक होना चाहता था, लेकिन प्रभु Yishu उसके मुँह से सुनना चाहता था। परमेश्वर आपके भी मुँह से सुनना चाहता है कि आपको मदद की जरूरत है, एक उद्धारकर्ता की आवश्यकता है कि हाँ प्रभु, मैं पाप में बंधा हुआ हूँ, पाप के बंधन में हूँ और मैं चाहता हूँ कि तू मेरी मदद कर, तू मुझे इन सारे पाप के कीच से, पाप के जीवन से, घृणित बातों से मेरा हाथ थाम कर मुझे निकाल ले, उस पाप की दलदल से, कीच से निकाल दे मुझे। वो आपके मुँह से सुनना चाहता है, है ना। लिखा है, यदि हम अपने पापों को मान लेते हैं तो परमेश्वर धर्मी है, परमेश्वर विश्वास योग्य है हमारे पापों को क्षमा करने के लिए और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने के लिए। <clears throat> प्रभु ने उसे क्या कहा? उठ, अपनी इस स्थिति से उठ, अपनी खाट उठा या अपना गद्दा उठा, है ना। तेरा कोई भी हिस्सा तेरे पिछले जीवन में ना रहे, तेरा एक नया जीवन शुरू हो और यहाँ से चला जा, उठ और चला जा। और फिर प्रभु कहता है, आगे को पाप ना करना, नहीं तो और भयानक बात तुझ पर आ जाएगी। और प्रभु Yishu इसलिए जगत में आया, क्रूस पर अपना प्राण दिया, हमारे पापों की सजा को अपने ऊपर ले लिया, हमारे पापों को और उसके श्राप को अपने ऊपर लेकर उसने दुख उठाया, प्रायश्चित किया, अपना पवित्र लहू बहा दिया, ताकि अब जब एक पापी विश्वास करता है तो Yishu का लहू उसको सब पापों से शुद्ध कर देता है। और इस आदमी की बीमारी तो अड़तीस वर्ष से थी। आपका जीवन कितना भी, कितने वर्ष से क्यों ना बुरा रहा हो, Prabhu Yishu kaa Anugrah आपको बदल सकता है। एक नया जीवन देने की सामर्थ्य है उसमें, अगर आप चाहते हैं तो। इसलिए वो पूछता है, क्या तू ठीक होना चाहता है? ना? वो आदमी बेचारा सामर्थ्यहीन था। Bible कहती है जब हम सामर्थ्यहीन थे तब मसीह Yeshu ने हमारे लिए अपना प्राण दिया, है ना। हमारी काबिलियत और ताकत से हम उद्धार नहीं पा सकते, अनंत जीवन नहीं पा सकते, विश्वास से पा सकते हैं। Prabhu Yishu जीवित है, वो तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा और जो कोई उसको पुकारेगा वो बच जाएगा, उद्धार पाएगा, भयानक नरक दंड से हमेशा हमेशा के लिए बच जाएगा। तो Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए, Prabhu Yishu आपको आशीष दे।